हे गाइज दिस जो दमूवी बोई के फोक करतव्य वालकम टो अर चैनल और दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम दृश्यम और इसकी ओरिजिनल मल्यालम वर्जन जिसका टाइटल भी दृश्यम ही था और इसके अन्य भासाओं में बनी रिमेक के बॉक्स ओफिस कलिक्स और अधर आस्पेक्ट्स के बारे में डेटेल में जानेंगे और हमें दृश्यम टाइटल हमारे कुछ वीवर्स ने सजेस्किये थे उनके नाम है सिद्धू गूडी मनी जी शेक हामिज जी और अलिम सिद्धिकी जी तो दोस्तों आपकी जानकारी में भी सेम टाइटल वाल आइकन को प्रेस करते हुए और पर क्लिक कर दीजेगा तो चलिए दोस्तों सबसे पहले सुरुआत करते हैं इसके ओरिजिनल मल्यालम वर्जन से और इसका टाइटल था दृश्यम जो 19 दिसंबर 2013 को रिलीज हुई और इस फिल्म को जीत हू जो से अपने डिरेक्ट किया था और इस फिल्म में मोहनलाल, मीना, अनिजबा हसन, इस्थर अनिल और आसा सरत के सांथ सिद्की जैसे एक्टर्स में जराये थे और तकरीबन 4 से 4.5 करोड के बजट में बने इस फिल्म ने टोटल 66 करोड 25 लाग का ग्रॉस कलेक्शन किया था और इसका सेर बना तकरीबन 33 करो और यहाँ फिल्म बॉक्स ऑफिस पर आल टाइम ब्लॉक्बस्टर साबित हुई थी इसके बाद आई इसकी कंणड रिमेक जिसका टाइटल था दृष्या और यहाँ फिल्म 20 जून 2004 को रिलीज हुई और इस फिल्म को पीवासू ने डिरेक्ट किया था और इस फिल्म में व फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सूपर हिट साबित हुई थी इसके बाद आई इसकी तेल गूरी मेक जिसका टाइटल था दृष्या जो 11 जुलाई 2014 को रिलीज हुई और इस फिल्म को स्रेप्रिया ने डिरेक्ट किया था और इस फिल्म में व्यंक टेस, मीना, नाधिया, नरेस, कृतिकार जयाकुमार और इस्थर अनिल जैसे एक्टर्स में जर आये थे और तक्रीबन 12-15 करोड के बजट में बने इस फिल्म ने टोटल 40 करोड का ग्रॉस कलेक्शन किया था और इसका सेयर बना लगभग 20 करोड और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सूपर हिट साबित इसके बाद आई इसकी तमिल रिमेक जिसका टाइटल था पाप नासं जो 3 जुलाई 2015 को रिलीज हुई और इस फिल्म को ओरिजिनल फिल्म के डिरेक्टर जीतु जोसेब जी ने ही डिरेक्ट किया था और इस फिल्म में कमल हसन, गौतमी, निवेदा थॉमस, इस्थर अनिल, आसा सरत और कलाभावन मनी जैसे एक्टर्स में जराये थे और तकरीबन 45 करोड के बजट में बने इस फिल्म ने टोटल 57 करोड 83 लाग का ग्रॉस कलेक्शन किया था और इसका सेर बना लगबग 40 करोड और यह फिल्म बॉक्स ओफिस पर सेमे हिट साबित हुई थी इसके बा लाल जाधाव और रजत कपूर जैसे एक्टर्स में जराये थे और तकरीबन 60 करोड के बजट में बने इस फिल्म ने लगबग 70 करोड का नेट कलेक्शन किया था और बॉक्स ओफिस पर यह फिल्म एवरिज साबित हुई थी इन फिल्मों के अलावा स्रिलंका सिनेमा में भ फिल्म वहां के बॉक्स ओफिस पर भी सक्सेस्फुल रही थी आपको दृश्यम कैसी लगी थी और अगर आपने इस फिल्म के अन्य वर्जन को भी देखा है तो कौन सी सबसे बैस थी कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए त टेक केर